गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Eduka पे। आज हम आपके digestion से जुड़ी दूसरी वीडियो लेके आए हैं। हमने मेन मेन टॉपिक्स जो थे हमारे मेन मेन ऑर्गन्स के फंक्शंस, जैसे कि हमारे जो है intestine, large small intestine, stomach, liver, इन सब के बारे में हमने आपको बेसिक समझा दिया था अपनी पहली वीडियो में। अब इस digestion के पार्ट टू में हम आपको समझाने वाले हैं वेरियस एंजाइम्स के बारे में। हमने जैसे पढ़ा था कि स्टमक भी कुछ एंजाइम्स रिलीज करता है, डाइजेस्टिव जूस रिलीज करता है, इंटेस्टाइन की वॉल्स होती हैं वो भी कुछ डाइजेस्टिव जूस रिलीज करती हैं। अब हम उन्हीं डाइजेस्टिव जूस के बारे में पढ़ने वाले हैं बड़े ही डिटेल में कि कौन से डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं, ये क्या फंक्शन करते हैं, ये कौन से बायोमोलिक्यूल्स को तोड़ने में मदद करते हैं, इन सब के बारे में हम कम्प्लीटली पढ़ेंगे। और उसके साथ साथ हम अपने टीथ के बारे में, हमारे जो टीथ हैं इनकी क्लासिफिकेशन कैसे हो सकती है, कौन सा टीथ क्या फंक्शन करता है, इसके बारे में पढ़ेंगे। और टंग के बारे में पढ़ेंगे, कौन सी टंग का कौन सा पार्ट किस टेस्ट को महसूस करने में मदद करता है। इसलिए digestion को कम्प्लीटली समझने के लिए इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से देखें। जो ह्यूमंस होते हैं, ह्यूमंस के अंदर जो digestion system होता है, हमारा फूड को कंज्यूम करने का जो सिस्टम होता है, इसको होलोजोइक न्यूट्रिशन सिस्टम कहते हैं। होलोजोइक न्यूट्रिशन सिस्टम या फिर होलोजोइक digestion system कुछ भी कह सकते हैं। ये कहते हैं, क्यों कहते हैं कि इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि हम ह्यूमन कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स को अपने मुंह में ले लेते हैं, अपने बॉडी के अंदर ले लेते हैं और फिर बॉडी के अंदर ही लिक्विड, गैसेस और सॉलिड digestion होता है। उन सभी लिक्विड, सॉलिड और लिक्विड, सॉलिड और गैसेस जो पार्टिकल्स होते हैं उनका जो digestion system है वो हमारी बॉडी के अंदर ही होता है। ये सिर्फ ह्यूमंस में और जितने भी हम जो कार्निवोरस, हर्बीवोरस देखते हैं उनमें होता है। पर जैसे हमारे प्लांट्स हो गए या फिर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हो गए, ये अलग तरीके का सिस्टम यूज़ करते हैं। ये डायरेक्ट सॉलिड फूड को अपने अंदर नहीं लेते। इनका digestion system इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होता है कि वो गैसियस, सॉलिड और लिक्विड को डाइजेस्ट एक साथ कर पाए, इसलिए वो होलोजोइक नहीं होते, सिर्फ ह्यूमंस और ये जो कार्निवोरस, हर्बीवोरस होते हैं। अच्छा, अब हम एंजाइम्स के बारे में पढ़ते हैं, कुछ एंजाइम्स और डाइजेस्टिव जूसेस के बारे में। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में भी समझा था, जो digestion प्रोसेस स्टार्ट होता है हमारी बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में, वो बकल कैविटी में ही स्टार्ट हो जाता है। बकल कैविटी क्या होती है कि ये जो दो जॉस होते हैं, अपर जो और लोअर जो, इसके बीच का जो एरिया है, खाली स्पेस है, जहाँ पे हमारी टंग जो है मूव कर रही है, ऊपर नीचे मूव कर रही है, इस खाली जगह को कहते हैं बकल कैविटी। इस बकल कैविटी में हमारे सलाइवरी ग्लैंड्स जो होते हैं वो अपना सारा सलाइवा, सारे एंजाइम्स रिलीज करते हैं। ये सलाइवरी ग्लैंड कोई एक ग्लैंड नहीं है, ये काफ़ी सारे ग्लैंड्स के मिक्सचर के ग्रुप को कहते हैं हम सलाइवरी ग्लैंड।
और ये जो एंजाइम्स रिलीज करते हैं ये अलग-अलग एंजाइम्स रिलीज करते हैं, जिनमें से सबसे जो प्रमुख एंजाइम्स होता है उसको टियाइन एंजाइम्स कहते हैं, टियालिन एंजाइम्स कहते हैं। इसमें पी साइलेंट होता है, इसका नाम होता है टियालिन एंजाइम्स। और इसका क्या फंक्शन होता है, ये स्टार्च को कन्वर्ट करता है मेल्टोस में। इसको मैं एक बार कोने में लिख देता हूँ क्योंकि सा-, काफ़ी सारे नाम आने हैं हमारे पहली लिस्ट में। ये कन्वर्ट करता है हमारा स्टार्च को माल्टोज में। अच्छा, स्टार्च मैंने आपको बताया, पहले ही बता रखा है कि स्टार्च एक पॉलीसेकेराइड होता है, पॉलीसेकेराइड कार्बन, कार्बोहाइड्रेट होता है, जबकि माल्टोज एक मोनोसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट होता है। यानी ये जो एक चेन ऑफ मोनोसेकेराइड होता है और एक सिंगल मोनोसेकेराइड, अ, कार्बोहाइड्रेट होता है। तो जो हमारा टियालिन एंजाइम है वो स्टार्च को तोड़ तोड़ के, उसके बॉन्डिंग को, उसकी चेन को तोड़ के एक सिंगल, अ, कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट कर देता है। ये फंक्शन होता है हमारा टियालिन का। फिर टियालिन के बाद हमारा आता है पेप्सिन। जो पेप्सिन होता है ये तो हो गया हमारी बकल कैविटी का। ये अब हम थोड़े दो पढ़ेंगे हम अपनी स्टोमक के, स्टोमक के एंजाइम्स। पेप्सिन प्रोटीन को कन्वर्ट करते हैं पेप्सोन्स में। जो पेप्सोन्स होते हैं ये basically liquidise form of proteins होते हैं, जो उन प्रोटीन डिसॉल्व हो सके उस फॉर्म को कहते हैं हम पेप्सिन्स। फिर पेप्सिन के बाद अगली जो एंजाइम आता है हमारे, अ, स्टमक में उसको कहते हैं रेनिन। जो रेनिन है उसकी एग्जिस्टेंस पे काफ़ी ज़्यादा विवाद है। रेनिन की हमारे स्टमक में प्रेजेंट होने के ऊपर विवाद है। कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि ह्यूमन बॉडी में प्रेजेंट होता है, तो कुछ साइंटिस्ट मना करते हैं कि रेनिन नाम का एंजाइम हमारे ह्यूमन स्टमक में प्रेजेंट नहीं होता है। और रेनिन का फंक्शन क्या होता है, ये मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करता है। रेनिन एंजाइम मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करता है। कर्ड जैसे कि हम जानते ही हैं कि ये जो है मिल्क में जब बैक्टीरिया आ जाते हैं, लैक्टोबैक्टीरिया आ जाते हैं जो कि मिल्क को खा जाते हैं और अपनी ग्रोथ करते रहते हैं, रिप्रोडक्शन मल्टीप्लिकेशन करते हैं, तो उसके कारण कर्ड पैदा होती है। ऐसे ही कुछ प्रोसेस करता है हमारे रेनिन स्टोमक के अंदर। ये तो हो गए दो स्टमक के एंजाइम्स। फिर फिर हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन की जो वॉल्स होती हैं वो भी कुछ एंजाइम्स रिलीज करती है, उनके बारे में भी समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उनमें से तीन सबसे इंपॉर्टेंट एंजाइम्स हैं हमारे ट्रिप्सिन, लैक्टस और सुक्रस। ये तीन एंजाइम्स हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के।
स्मॉल इंटेस्टाइन के एंजाइम्स हैं ये तीनों। जो ट्रिप ट्रिप्सिन है हमारा, ये क्या काम करता है? ये प्रोटीन को सिंथेसाइज करने में मदद करता है। देखो, जो हमारा पेप्सिन है, जो स्टमक का एंजाइम था, ये भी प्रोटीन को सिंथेसाइज करता है और ट्रिप्सिन भी प्रोटीन को जो है डाइजेस्ट करने में मदद करता है। ये दोनों ही प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में, उसको तोड़ने में मदद करते हैं। पहले तो हमारा पेप्सिन प्रोटीन को पेप्सोन्स में कन्वर्ट करता है, यानी सॉल्युबल फॉर्म में कन्वर्ट करता है, और फिर हमारा जो ट्रिप्सिन है उसको पेप्टाइड्स में कन्वर्ट करता है, पॉलीपेप्टाइड्स में। इसमें जो पेप्टाइड्स है, जैसे कि हमने आपको पहले भी अपनी वीडियोस में समझाया था, पेप्टाइड्स बेसिकली बॉन्ड्स को कहते हैं। जो एमिनो एसिड की चेन होती है उसके अंदर जो बॉन्ड्स होता है उसको कहते हैं, उसका नाम, उस बॉन्ड का नाम होता है पेप्टाइड्स। और जो पॉलीपेप्टाइड्स का, तो इसका मतलब आप समझ गए कि काफ़ी छोटी चेन, मतलब चेन को कहते हैं। जी, एक प्रोटीन तो होगी बहुत ही लंबी चेन, सौ की सौ एमिनो एसिड जुड़े हुए हैं, पर उसको तोड़ के छोटी छोटी चेनों में कन्वर्ट करने का काम करता है हमारा ट्रिप्सिन। उसको छोटी पॉली, ये अभी भी पॉली ही होती है पर छोटी चेन होती है प्रोटीन के मुकाबले। फिर आते हैं हमारा लैक्टस। जो लैक्टस है, जैसे आप नाम से ही समझ रहे हो, ये लैक्टोज को कन्वर्ट करता है, लैक्टोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है, लैक्टोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने का काम करता है हमारा लैक्टेस। फिर सुक्रोज, ये सुक्रस आता है जो कि सुक्रोज को कन्वर्ट करता है, सुक्रोज को भी ये ग्लूकोज में ही कन्वर्ट कर देता है सुक्र, हमारा सुक्रस। देखो ये लैक्टस, सुक्रस, ये सब कुछ हमने आपको अपनी कार्बोहाइड्रेट वाली वीडियो में अच्छे से समझाया था। अगर आपने वो कार्बोहाइड्रेट वाली हमारे बायोमोलिक्यूल्स की जो पहली वीडियो थी वो नहीं देखी है तो वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसको जाके ज़रूर देखें। फिर हमारा बाइल जूस आता है। ये जो बाइल जूस होता है ये लिवर में प्रेजेंट होता है। एक्चुअली लिवर इसको प्रोड्यूस करता है बाइल जूस को, पर प्रोडक्शन के बाद, बाइल जूस की प्रोडक्शन के बाद इसको स्टोर करने के लिए गॉल ब्लेडर में भेज देता है। बाइल जूस को स्टोर किया जाता है गॉल ब्लेडर में। और बाइल जूस का काम क्या होता है? ये फैट को डिसॉल्व करने में, लिपिड्स या फिर फैट्स जिसको हम लोकल लैंग्वेज में कहते हैं, फैट को डिसॉल्व करने में, उसको डाइजेस्ट करने में काम करता है हमारा बाइल जूस। ये आपको गॉल ब्लेडर दिख नहीं रहा होगा, मैं एक बार दोबारा ले लेता हूँ।
गॉल ब्लेडर जो है फैट, जो गॉल ब्लेडर में प्रेजेंट होता है बाइल जूस और फैट को सिंथेसाइज करता है, फैट को डाइजेस्ट करता है हमारा बाइल जूस। अच्छा, और बाइल जूस के बारे में एक और है, इससे एक बीमारी भी हो जाती है। बाइल जूस के कारण एक बीमारी भी होती है जॉन्डिस नाम की। कैसे होती है वो बीमारी कि जब ये हमारा जो गॉल ब्लेडर में स्टोर हो गया बाइल जूस, तो कई बार गॉल ब्लेडर से जब वापस इंटेस्टाइन में जाना होता है इसको, तो उसकी जो नली होती है, उसके जो पाइप होता है जो ट्रांसफ़र कर रहा है गॉल ब्लेडर से स्मॉल इंटेस्टाइन में, उस पाइप में छोटे छोटे किंकड़, छोटे छोटे स्टोन्स आ जाते हैं, उसको गॉल ब्लेडर स्टोन्स कहते हैं। जो स्टोन्स आते हैं उसके कारण जो रुक जाता है हमारा जो बाइल जूस है वो इंटेस्टाइन में नहीं पहुंच पाता है और वहीं हमारी बॉडी में डिसॉल्व हो जाता है, हमारे खून में मिल जाता है। बाइल जूस सीधा हमारे खून में मिल जाते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन की में जाने की जगह, जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बात है। सोचो, एक जूस जिसको digestion का काम करना था, जिसका काम प्रोटीन को डाइजेस्ट, जिसका काम फैट्स को डाइजेस्ट करना था स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, वो सीधा खून के अंदर मिल गया। तो फिर जाके खून में कुछ गड़बड़ी करेगा, कुछ डिसॉल्व करेगा, कुछ गड़बड़ करेगा। तो मैं आपको लिख देता हूँ, ये जॉन्डिस करता है। और जॉन्डिस बीमारी क्या होती है कि इसके जो सिम्टम्स क्या होते हैं कि जो चेहरा लाल पड़ जाता है, आंखें लाल, चेहरा पीला पड़ जाता है, आंखें पीली पड़ जाती हैं, इसको जॉन्डिस बोलते हैं, जो कि गॉल ब्लेडर स्टोन्स के कारण होता है। गॉल ब्लेडर स्टोन्स के कारण बाइल जूस के ब्लड में डिसॉल्व होने के कारण होता है। ये तो हो गई हमारे कुछ जूसेस के बारे में बात, कुछ एंजाइम्स, कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम्स के बारे में बात हमने कर ली थी। अब हम ग्लैंड्स के बारे में भी थोड़ा बहुत समझ लेते हैं। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि दो जो हमारे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हैं, एक लिवर और एक पैंक्रियास, जिसमें से लिवर जो है हमारे बॉडी का सबसे बड़ा ग्लैंड भी होता है, largest gland of body is liver, और second largest gland of body is pancreas. ठीक है, लार्जेस्ट तो लिवर है, सेकंड लार्जेस्ट ग्लैंड जो पैनक्रियास है, और लार्जेस्ट ऑर्गन जो था वो स्किन थी। ये ग्लैंड की बात हो रही है, ठीक है ना, कंफ्यूज मत हो जाना। और लिवर के बारे में और क्या क्या बात है, इसके फंक्शंस क्या होते हैं, ये बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। हमारे जो हमारी बॉडी टेम्परेचर होता है उसको कभी अगर ज़्यादा सर्दी हो रही है तो गर्म कर देगा, और अगर गर्मी हो रही है तो ठंडा करने में मदद करेगा लिवर, ये काम भी करता है। इतना बड़ा ग्लैंड है तो काफ़ी सारे काम करेगा ही करेगा, ठीक है ना, ऑब्वियस सी बात है। और लिवर बाइल जूस तो करता ही है प्रोड्यूस, वो हमने पहले बता दिया था। और रेड ब्लड सेल्स को भी, जो डेथ रेड ब्लड सेल्स होते हैं, मरे हुए रेड ब्लड सेल, उनको डिस्ट्रॉय करने का भी ये काम करता है, उनको डिसॉल्व कर देता है और शरीर से बाहर निकाल के फेंक देता है हमारा लिवर। फिर पैनक्रियास आता है। जब पैनक्रियास होते हैं इसके अंदर एक स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं जिनको लंगरहन सेल्स कहते हैं।
जो लंगरहंस सेल्स होते हैं ये स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं और इनमें ये ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं बेसिकली, काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के सेल्स का ग्रुप होता है जिनमें से अल्फा बीटा गामा होते हैं बेसिकली। और इनमें से जो सबसे पॉपुलर है वो बीटा है। क्यों है पेनक्रियाज के बीटा सेल्स की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों है? क्योंकि ये एक हार्मोन रिलीज करते हैं, इंसुलिन नाम का हार्मोन। जब हम हार्मोन्स की बात करेंगे, जब हम हार्मोन्स वाली वीडियो बनाएंगे तो, तो हम एक्सप्लेन कर ही देंगे आपको, बढ़े ही देते हैं, पर हम इसमें भी आपको बताते हैं। इंसुलिन नाम का हार्मोन्स करता है रिलीज, जो कि हमारे बॉडी में ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन रखता है, ब्लड शुगर लेवल को चेक में रखता है, रेगुलेट करता है। इसके अगर इंसुलिन की कमी हो जाए, बीटा सेल्स या फिर बीटा सेल्स की कमी हो जाए, तो हमारी बॉडी में जो है ब्लड शुगर जो है शुगर लेवल बढ़ जाता है। तो बोलते हैं इसे शुगर की बीमारी हो गई, वो इसी के कारण होती है, इंसुलिन के ना बनने के कारण जो है, या फिर बीटा सेल के डिस्ट्रॉय या फिर डिफेक्टेड होने के कारण जो है शुगर की बीमारी हो जाती है इंसानों को। अब हम आपको टीथ के बारे में बताने वाले हैं, ह्यूमन टीथ के बारे में। ह्यूमन का जो जॉस होते हैं ऊपर और नीचे, अपर जॉ और लोअर जॉ, ये दो में डिवाइडेड होते हैं ह्यूमन के टीथ, और जो दोनों में सेम नंबर ऑफ टीथ होते हैं, जितने अपर जॉ में होंगे उतने ही लोअर जॉ में भी होंगे। ना कि सिर्फ अगर हम डायग्राम बनाएं जैसे, तो ये लो अपर जॉ हो गया मान लो और ये लोअर जॉ हो गया, तो इन दोनों में तो बराबर number of equal number of teeths तो होंगे ही होंगे, पर अगर हम इनको हाफ में बांट दें यानी चार हिस्सों में बांटते तो हर हिस्से में इक्वल नंबर ऑफ टीथ्स होंगे, इक्वल नंबर ऑफ कैनाइंस होंगे, equal number of molars, premolars, equal number of incisors होंगे हर हिस्से में। इन चार हिस्से हो गए ना, एक दो तीन चार, चारों में बराबर number of incisor, canines, premolars और मोलर्स होंगे। अच्छा जी, जो इंसीजर्स होते हैं इनका क्या मकसद है? ये आगे के टीथ होते हैं हमारे, जो आगे के बड़े बड़े चार टीथ्स होते हैं इनको कहते हैं इंसीजर्स, और इनका मकसद होता है कटिंग, कि चीज़ों को काटना, मोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं उनको दो टुकड़ों में तोड़ देना, उनको तोड़ के बड़े बड़े टुकड़ों को छोटे छोटे पीसेस में कन्वर्ट करना, ये काम होता है इंसीजर्स का, कटिंग का काम होता है इनका। फिर आता है हमारे कैनाइंस। कैनाइंस जो सबसे लंबे लंबे से तीखे तीखे से पैने पैने से दांत जो होते हैं उनको कहते हैं कैनाइंस। जो कैनाइंस है हमें हमारे एंसेस्टर्स से मिले हैं, यानी कि जो बंदर थे या और बंदर से पहले वाले जीव थे उनसे हमें विरासत में मिले हैं हमारे कैनाइंस। आज के युग में इंसानों को कैनाइंस का कोई भी यूज़ नहीं होता है। कैनाइन एक वेस्ट हो गई है, अब एक वेस्ट ऑर्गन बन के रह गए हैं कैनाइंस। क्यों? क्योंकि हाँ हम जो है अभी भी मीट खाते हैं, पर अब हम जो है जानवर से उस मीट को चीरते नहीं है, हमें अपने दांतों से स्किन को फाड़ने की ज़रूरत नहीं है, अपने दांतों से।
मांस को फाड़ने की ज़रूरत नहीं है। अब हम उस कैनाइंस का जो यूज़ था वैसा यूज़ नहीं करते हैं, थोड़ा बहुत यूज़ करते हैं पर एग्जैक्टली वो यूज़ नहीं करते हैं जिनके लिए बनी थी। टीयरिंग के लिए बनी थी ये, कि उनको तो टीयर कर दो जो है मांस, जो स्किन को है। जैसे कि अभी क्या करते हैं, कोई जानवर को मारा हमने तो उसकी खाल को निकालने के लिए चाकू से खाल उखाड़ दी। पहले हमें दांत से ही करना पड़ता था, अपने कैनाइंस दांतों से ही उसकी खाल उखाड़नी पड़ती थी। ये काम होता था टीयरिंग का काम कैनाइंस का। फिर प्रीमोलर्स आते हैं। प्रीमोलर्स का क्या काम होता है? चूइंग का काम होता है, को चबाना, चबा चबा के चबा चबा के छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट कर देना, वो काम होता है प्रीमोलर्स का। और प्रीमोलर्स हैं ये पहले आते हैं, जैसे कि जो प्रीमोलर्स हैं ये पहले आते हैं मोलर्स से। प्री समझ, इस कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए इसको ऐसे समझिए, प्री मतलब पहले, तो प्री मोलर्स पहले आते हैं मोलर्स से। ये पीछे के दांत होते हैं, जो कि मोलर्स और प्रीमोलर दोनों ही पीछे के दांत होते हैं, और प्रीमोलर पहले आते हैं। फिर मोलर्स आते हैं। मोलर्स का क्या काम होता है? मोलर्स का काम भी करीब करीब सेम होता है, च्यू प्लस ग्राइंडिंग भी काम होता है। ग्राइंडिंग क्यों काम होता है? क्योंकि ये उसको च्यू के साथ साथ उसको मसल भी देते हैं, एकदम चूरा चूरा बना देते हैं, उसको ग्राइंड भी करते हैं। तो ग्राइंडिंग होती है, ग्राइंडिंग का प्रोसेस भी हमारे मोलर्स ही करते हैं। और मोलर्स को वाइस टीथ भी कहा जाता है, कई जगह वो मोलर्स को वाइस टीथ भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि मोलर्स एक एज के बाद आते हैं। मोल स्टार्टिंग में जब न्यूबॉर्न बेबी होता है, इन्फेंट्स होता है, उनके पास मोलर्स के सेट्स नहीं होते हैं। ये बाद में मोलर्स के सेट्स आते हैं उनके पास, जब जाके उनके पूरा कंप्लीट थर्टी टू टीथ का सेट कंप्लीट होता है। इसलिए इनको वाइस भी कहते हैं, क्योंकि उस एज तक जब तक मोलर्स आते हैं, ये माना जाता है कि जो इन्फेंट है, जो बच्चा है, वो वाइस हो गया है, अब वो पूरी तरीके से एडल्ट में हो गया है। अच्छा, और ये कितने कितने प्रेजेंट होते हैं, इसका एक फॉर्मूला होता है जो कि मैं इधर लिख देता हूँ। तो जैसे कि मैंने बोला ये चार हिस्सों में डिवाइडेड होते हैं, तो इसका ये फॉर्मूला होता है, दो तो होते हैं इसमें इंसीजर्स, एक होता है कैनाइन। एक पार्ट की बात हो रही है, चार हिस्सों में डिवाइडेड है तो हम एक पार्ट की बात कर रहे हैं। यहाँ पे तो हो गया हमारा पहले जो है इंसीजर्स हो गया, फिर कैनाइंस आ गए, कैनाइंस जो कि बड़े तीखे होते हैं, फिर एक पहले इंसीजर, फिर एक कैनाइन, दो मोलर्स, दो प्रीमोलर्स और एक और तीन मोलर्स। ये हो गया पूरा सेट्स ऑफ वन पार्ट। फिर ऐसे ही जो है नीचे भी होता है हमारे लोअर जो में भी यही सेम होता है।
इसको फिर इंटू टू कर देते हैं। इंटू टू क्यों? क्योंकि हमने बस हाफ पार्ट की बात करी थी, तो थर्टी टू हो गया ना। दो प्लस एक प्लस दो प्लस तीन यानी आठ, ऊपर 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 आठ और नीचे भी आठ, आठ प्लस आठ सोलह और सोलह इंटू दो थर्टी टू। ये फॉर्मूला होता है इन टीथ का, हमारे ह्यूमन टीथ का। अच्छा, और ह्यूमन टीथ के बारे में और भी कुछ बातें हैं, जैसे कि जो हमारे पूरे बॉडी में सबसे हार्ड स्ट्रक्चर होता है, सबसे हार्ड पार्ट ऑफ जो ह्यूमन बॉडी होता है वो टीथ का एनेमल होता है। टीथ का जो ऊपरी हिस्सा होता है, टीथ की जो ऊपरी की परत होती है उसको एनेमल कहते हैं, और वो हमारी पूरी बॉडी का सबसे हार्ड हिस्सा होता है। और जो एलिफेंट के टीथ के बारे में भी पूछा जाता है, एलिफेंट की जो लंबी लंबी सी ट्रंक्स होती हैं, लंबे से दांत होते हैं, वो उनके कैनाइंस होते हैं, जो कि अपर जो के कैनाइंस होते हैं। इतने बड़े बड़े जो दांत होते हैं वो अपर जो के कैनाइंस होते हैं। ये और जो सबसे ज़्यादा नंबर्स ऑफ टीथ पाए गए हैं जो मैमल्स में, या फिर जो मैमल्स में सबसे नंबर ऑफ टीथ पाए गए हैं वो हॉर्स में और पिग में पाए गए हैं, सुअर में और घोड़े में। सुअर और घोड़े में largest number, most number of teeths पाए गए हैं उनके जबड़ों में, जॉज में हॉर्स और पिग के लार्जेस्ट नंबर ऑफ टीथ्स पाए गए हैं। अब हम अपनी ह्यूमन टंग के बारे में भी पढ़ लेते हैं। जैसे कि जो फूड होता है वो हमारे दांत तो चबाते हैं, पर उस फूड को इधर उधर हिलाता कौन है, उसको दांत तक पहुंचाता कौन है, हमारे टीथ तक कौन पहुंचाता है, हिला हिला के उनको इधर उधर कौन करता है, वो काम होता है टंग का। और ये हमारे बोलने में भी बहुत मदद करती है, हमारी वॉइस को रेगुलेट करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करती है, अलग अलग प्रोनाउंसिएशन निकालने में भी टंग मदद करती है। पर जो इसका मेन वर्क होता है वो टेस्ट करना होता है, ये बताना होता है कि जो खाना है, जो फूड है वो किस टेस्ट का है। और इसमें ये बताने के लिए इसमें छोटे छोटे से दाने दाने होते हैं। जैसे आप अपनी जीभ को देखोगे मिरर में तो आपको छोटे छोटे से दाने दाने से पूरी जीभ पे दिखाई देंगे। इनको टेस्ट बाइट्स कहते हैं। तो टेस्ट बाइट्स होते हैं, ये पूरी जीभ पे होती हैं। और जो फ्रंट की होती हैं ये स्वीट को महसूस करने के लिए होती हैं, स्वीट को सेंसर है, स्वीट की स्वीट सेंसेशन को लेने के लिए होती हैं। फिर थोड़ी पीछे जाके सॉल्ट को, सॉल्ट की सेंसेशन लेने के लिए होती हैं। फिर सॉर यानी खट्टा सेंसेशन लेने के लिए होती है। और आखिरी में जो एकदम कोने में होती हैं वो बिटर यानी कड़वा सेंसेशन के लिए होती हैं।
इसलिए बोला जाता है कि जब आप दवाई लो तो उसको कि लोग क्या सोचते हैं अक्सर कि जल्दी से अंदर डाल दो, कहानी ख़त्म, और फिर पानी पी जाओ। पर अगर आप जल्दी से अंदर डाल दोगे तो वो उस बिटर वाले पॉइंट्स पे, बिटर वाले टेस्ट बाइट्स पे चली जाएगी और फिर आपको उसके कड़वाहट महसूस होगी। पर जबकि अगर आप उसको आगे या फिर बीच में रखते हो तो आपको वो दवाई या मेडिसिन कड़वी नहीं लगेगी। अगर आप जब मेडिसिन को सटकते हो, उसको अंदर मुंह में डालते हो, तो सबसे पहले अगर आप स्वीट पे या फिर सॉल्ट वाले यानी फ्रंट हाफ पे डालोगे तो आपको वो इतनी ज़्यादा बिटर नहीं लगेगी। क्यों? क्योंकि वो जो हमारे फ्रंट का एरिया होता है उसमें इतनी कैपेबिलिटी होती ही नहीं है, उसमें सेंसर्स होते ही नहीं है बिटरनेस को महसूस करने के लिए। अच्छा, इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि जितनी भी अच्छी सेंसेशंस होती हैं, जितनी भी टेस्ट में अच्छी सेंसेशंस होती हैं, वो जो है आगे हैं, जितनी ज़्यादा अच्छी है उतनी ज़्यादा आगे है। जैसे कि मीठा, मीठा सबको पसंद है, सबको मीठा सबसे प्रिय होता है, इसलिए स्वीट की सेंसेशन सबसे आगे। उसके बाद लोगों को सॉल्टी भी जो है नमकीला, चटपटा ये सब पसंद है। फिर मीठे के बाद आती है सॉल्टी, उसके बाद थोड़ी खट्टा। खट्टा जो है अक्सर जो बुरे सेंस में ही माना जाता है, पर थोड़ा बहुत चीज़ें खट्टी भी अच्छी लगती हैं, कई बार नींबू चाटने में भी अच्छा लगता है। इसलिए सॉल्ट के बाद जो है खट्टा यानी सॉर, और फिर आता है कड़वा। कड़वा किसी को भी पसंद नहीं होता है, कड़वा कोई भी सब्जी हो या फिर कड़वा कोई मेडिसिन हो, किसी को भी पसंद नहीं होती है। इसलिए जो है हमारी बॉडी में जो कड़वे की सेंसेस होते हैं, बिटरनेस की सेंसेशन, वो सबसे पीछे होती है, ताकि फूड कम से कम हम जो है कड़वेनेस का कड़वे को स्वाद कर सकें। इसीलिए जो भी कड़वा स्वाद हो, कड़वी चीज़ तुम्हें खानी पड़े, जैसे मेडिसिन हो गई या सब्जी हो, तो उसको आगे रखना चाहिए जीभ पे, उसको ज़्यादा पीछे नहीं रखना चाहिए और सटक लेना चाहिए जल्दी से। पर वैसे खाना खाओ तो उसको अच्छे से च्यू करना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमने जैसे पहले पढ़ा था, जितना ज़्यादा अच्छे से च्यू करोगे उतना digestion में मदद मिलेगी, उतना ही हमारे बाकी जो, जो भी digestion के जो हमारे एलिमेंट्री कैनाल है उसको मदद मिलेगी, उसको ईजी हो जाएगा उसका काम डाइजेस्ट करना। इसी के साथ हमारा digestion का जो पूरा चैप्टर है, digestion का पूरा टॉपिक है, ये अच्छे से कवर हो गया है। हमने एक एक चीज़ बड़ी बारीकी से सभी टॉपिक्स को बड़ी डिटेल में कवर कर लिया है। इसके अलावा कोई और क्वेश्चन बाहर से नहीं आ सकता है आपके एग्जाम में। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आपने अब तक हमारी वीडियो को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें, उसके साथ में बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर हमारी ये वीडियो पसंद आ गई हो आपको तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। Thank you.